नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। अपनी क्लासेस का जो सिलसिला आगे चल निकला था वो आगे और चल रहा है, लेकिन काफी सारे साथी जो है वो पीछे छूट गए हैं। अब उन्हें कैसे जगाएं या कैसे उन्हें वापस इससे जोड़ें, ये तो देखो उनके ऊपर ही निर्भर है। लेकिन आप जितने भी जागरूक हैं और एक्टिव हैं वो अपनी नियमितता को बना के रखें, क्योंकि जो देखो नियमित रह पाए, जितने मान लिया सभी के काम आते हैं, एक दो दिन आ गया, चार दिन आ गए, मान लीजिए काम आ गए, लेकिन कम से कम वापस आप ट्रैक तो पकड़े। भाई नए त्योहार आए तो आप आराम की अवस्था में चले गए, कोई दिक्कत नहीं। मेरी क्लासेस तो ऐसे ही चल रही है, ठीक है, और धीरे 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 आप देखोगे कि सिलेबस कवर होने की ओर आएगा, लेकिन आप लोग जो एक्टिव नहीं रहोगे वो पीछे छूट जाओगे। अब चौहान अपन ने अभी तक के पढ़ लिए, सिरोही के चौहानों के अंदर कुछ भी नहीं, दो लाइनें हैं तो उसमें कुछ नहीं है, जो संस्थापक है वही पूछा जाता है, इसलिए मैंने बताया नहीं है, ठीक है। बाकी वो जहां से सवाल बनते हैं सारे ही बता दिए। अब कल की ही क्लास में एक विद्यार्थी ये कह रहा है कि सर नाडोल के चौहान तो पढ़े ही नहीं। भैया सिर्फ थंबनेल देख के कमेंट करते हो क्या? थंबनेल के जस्ट बाद में पहली ही स्लाइड नाडोल के चौहान ही बताए हैं। भाई लक्ष्मण देव, लाखन जी, लाखन सी इतो करियो, और बिंगे बाद में गुरुजी ये तो पढ़ाया नहीं, गुरुजी ये क्या कम हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है। अरे भैया जो भी हो रहा है अच्छा हो रहा है और अच्छे के लिए हो रहा है और अच्छे से हो रहा है, लेकिन कम से कम जो अच्छा हो रहा है उसे उसे अच्छे से देखो तो सही, कम से कम धैर्य के साथ में पढ़ो तो सही। हर चीज बस अफरा तफरी, जिंदगी में जो अफरा तफरी मची हुई है उसी से पार लगने के लिए ये क्लासें ले रहे हो, उसी से पार लगने के लिए पढ़ रहे हो, तो कम से कम इस जो उठा हुआ जो तूफान है ना, ये जो हिलता हुआ जलो हिलोरे लेता हुआ जो आपका जल है, इसको शांत होने दो, सब कुछ दिखेगा। आराम से धैर्य के साथ में क्लास लीजिए और नियमित लीजिए, ठीक है। हर चीज बता दी जाती है, कुछ पूछने की आवश्यकता ही नहीं है, सारी चीजें अपडेट कर दी जाती है। फिर भी देखो बताई हुई चीज पूछोगे तो फिर बाद में कोई जवाब नहीं मिलता, फिर कहोगे गुरुजी जवाब ही नहीं देते, हमारे कमेंट देखते ही नहीं हो, ये नहीं। हम भी कह देंगे हम जो कहते हैं आप सुनते ही नहीं हो, फिर क्या मजा आएगा क्या? नहीं। चलिए बातचीत चलती रहेगी। आज अपन नया वंश शुरू करने जा रहे हैं जो है बहुत इंपॉर्टेंट और थोड़ी सी लंबी इसकी क्लासें चलने वाली है, क्योंकि अपन पढ़ने जा रहे हैं मेवाड़ के गुहिल। ये ऐसा वंश है, ये ऐसा राजवंश है कि इसके बिना राजस्थान का इतिहास अधूरा है, इसके बिना भारत का इतिहास अधूरा है, इसके बिना विश्व का इतिहास अधूरा है। ऐसा कैसे? क्योंकि ये मेवाड़ का जो गुहिल वंश है, ठीक है, जिसे सिसोदिया वंश के नाम से भी जाना जाता है, ये विश्व का एकमात्र सबसे लंबा चलने वाला वंश है, ठीक है, सबसे लंबा व्यवस्थित तरीके से चलने वाला राजवंश है, सबसे यशस्वी है, बहुत ज्यादा यश, बहुत ज्यादा फैक्ट इसमें से निकलते हैं, एग्जाम के अंदर बहुत ज्यादा प्रश्न बनते हैं, तो साथ साथ क्लासेस बढ़िया तरीके से लगानी है। आज जो क्लास आ रही है शुक्रवार है, इसके बाद में नेक्स्ट क्लास इसकी सोमवार को आएगी।
पाछो कह दूं, मारवाड़ी में कह दूं, ठीक है। आज शुक्रवार ने आ क्लास आ रही है, अगली क्लास आपने सोमवार ने आई भाई जी, ठीक। हमें ध्यान नहीं दो तो देखो मन इंग्लिश इतनी आवे कौन, तो मैं इंग्लिश में कौन बोल सकूं, ठीक है, समझ जाओ। अगली क्लास सोमवार को आएगी, आज की क्लास लगाओ बढ़िया तरीके से। आज की क्लास में आपको कहानियां ही सुननी है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। के करा टाबर मतलब थे नहीं स्कूल का टाबर वह नहीं जिया कर दो थोड़ा कोई कोई जना कि स्कूल का टाबर पूछे नहीं हलक बलक में जिया पूछन डूब जाओ, मैच्योर बनो थोड़े सी। यदि इतने आप इतने मतलब ऐसे रहोगे ना, किसी के ऊपर निर्भर होने की कोशिश करोगे, दुनिया बड़ी जाली में फायदा उठाएगी आप लोगों का, ठीक है। किसी को मौका नहीं देना अपना फायदा उठाने के लिए, समझो इस चीज को, आत्मनिर्भर बनो थोड़े थोड़े, ठीक है। एकदम से नहीं बन सको, थोड़े थोड़े बनो। देखो आज का वंश बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्लास पे ध्यान पूरी तरीके से, मोबाइल की स्क्रीन करो आडी, कमेंटों में कुछ नहीं धरा, जो मैं कह रहा हूं उसमें ही धरा है और उसमें ही से ही पूछा जाएगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। शुरू करते हैं व्यवस्थित तरीके से, चाहे किसी भी एग्जाम में इतिहास पूछा जाए, आप लोगों के एग्जाम अप्रोच के अनुसार ये क्लास चल रही है, बड़े धैर्य के साथ में और अच्छी तरीके से आपको अटेंड करनी है। चलिए, ये गुहिल वंश जो नाम पड़ता है वो एक राजा गोह के नाम से पड़ता है, जिसे गुहादित्य भी कहा जाता था। ये गुहादित्य कैसे नाम पड़ा या कैसे आया उसके ऊपर अपन आएंगे, स्टोरी है इनके पीछे। उससे पहले थोड़ा सा मेवाड़ का बेसिक देख लिया जाए। जो गुहिल राजवंश ने शासन किया वो क्षेत्र कहलाता था मेवाड़, ठीक है। मेवाड़ देखोगे तो भारत के अंदर इसकी स्थिति जो है वो राजस्थान है। राजस्थान में स्थिति देखोगे तो आप देखो दक्षिण पूर्व के तरफ है थोड़ी सी, और वापस यहां पे इसको बड़े करके यहां पे दर्शाया गया है, जिसके अंदर मुख्य तौर पे आपके आ गया चित्तौड़, उदयपुर, सलूंबर। अब क्योंकि नया जिला बना है तो सलूंबर आ गया, इसके अंदर प्रतापगढ़ आ गया, ठीक है, राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़ और नीमच का कुछ क्षेत्र आता था उस समय, डूंगरपुर, बांसवाड़ा भी इसके भाग रहे हैं, ठीक है, और हाडोती वाला क्षेत्र भी मेवाड़ के अधीन आता था, ठीक है। यानी मेवाड़ का राजवंश बड़ा था और बहुत व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ा है, ठीक है। तो ये तो रही क्षेत्र के हिसाब से कि भैया पढ़ना कहाँ है, ये तो है मेवाड़। फिर आप मेवाड़ से इधर जाओगे तो यहाँ पे ये मारवाड़ आएगा, ठीक है, यहाँ पे जाओगे तो हाडोती आएगा, यहाँ पे जाओगे तो मत्स्य क्षेत्र आता है, और यहाँ पे जाओगे तो जाट रियासतें आती है। सारी चीजें आप लोगों को यदि आप कंटिन्यू चले हो ना मेरे साथ तो आपको बिल्कुल ही ऐसे लगेगा कि हाँ कोई वेब सीरीज देख रहे हैं और एक एपिसोड पूरा हुआ, अब अगला एपिसोड देखोगे तो पिछला एपिसोड देखा है तभी अगला समझ में आना है और तभी वो लय बनी रहती है। तो अपने तो वही है, वहां आप लोगों के यदि कोई वेब सीरीज भी देखते हो ना आप किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पे, तो वहां पे भी चार्ज लगता है, या फिर किसी ने कोई चार्ज कटाया तो उस दोस्त की आईडी मांगनी पड़ती है कि हाँ हमें देखनी है भाई ये वेब सीरीज आई है तो हमें देखनी है भाई, हमें आईडी पासवर्ड दो, या फिर चार्ज कटाना पड़ेगा। यहाँ तो चार्ज भी नहीं कट रहा है, सिर्फ टाइम टाइम क्लास आ रही है, देखनी है। ये वेब सीरीज से कम थोड़ी है, बढ़िया आनंद के साथ में पढ़ो ना, कहाँ दिक्कत है।
अब देखो बात करें मेवाड़ के उपनाम की। अब मुझे बताने की आवश्यकता ही नहीं, आप लोग कंटिन्यू हो तो आपको आना चाहिए कि मेवाड़ के उपनाम क्या क्या रहे हैं। तो मेवाड़ के उपनाम क्या रहे हैं? मेदपाट कहा गया है इसे, ठीक है, इसे प्रागवाट कहा गया है, बताया था कि नहीं बताया? इसे सीवी कीवी कहा जाता था, ठीक है, सीवी कीवी। और क्यों कहा जाता था ये मैं बता चुका हूं पहले। सीवी कीवी और जो जातियां आके यहाँ पे बसी और इनकी जो राजधानी हुआ करती थी वो मध्यमिका कहलाती थी नगरी, ठीक है। तो ये चीज तो यहां तक क्लियर है आप लोगों को, खुद को भी मेरे साथ साथ आनी चाहिए। मैं कोई ऐसा नहीं है परम विद्वान प्रकांड पंडित आ गया हूं और अब मेरे को सब आता है, आपको नहीं आता। जो मुझे आता है वो आपको भी आता है, या मुझे आ रहा है वो आपको आ जाएगा जल्द ही, ठीक है, लेकिन उसके लिए आपको सजग रहना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक। तो ये चीजें मैंने बताई थी, हो गया। गुहिल वंश का संस्थापक, गुहिल वंश का संस्थापक यदि यहां पे आप देखोगे तो गुहिलादित्य या गुहादित्य कह दो वही है। क्यों है? गुहिलादित्य लिख देता हूं मैं यहां एक बार, ठीक है, गुहिलादित्य। अब गुहिलादित्य क्यों है? क्योंकि इसी के नाम से नाम पड़ा गुहिल वंश। गुहिलादित्य के नाम से ही गुहिल, और गुहिल से ही फिर नाम पड़ता है गहलोत या गिहलोट, ठीक है, आसपास के क्षेत्र को गिहलोट कहा जाता था, फिर पड़ा गहलोत, ठीक है ना, गुहिल वंश। फिर इनकी दो शाखाएं हुई, रावल और राणा शाखा, बताऊंगा आगे जाके, ठीक है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे सारी चीजें आप, मतलब जैसे जैसे आपकी क्लास क्लियर होती जाएगी, जब गुहिल वंश पूरा आप पढ़ लोगे ना, अपन को इसमें कम से कम सात आठ क्लासें लेनी पड़ेगी। जब आप पूरा गुहिल वंश पढ़ लोगे फिर आपको खुद लगेगा, जो मैं पहले बताता हूं आपको यदि नहीं आ रही है चीजें, आपको खुद फिर वो रिकॉल होगी कि हाँ ये चीजें तो हमें भी बिल्कुल आसान लगने लगी है, ठीक है ना। चलिए, गुहिल वंश का वास्तविक संस्थापक पूछे तो ध्यान रखना, देखो वास्तविक संस्थापक, संस्थापक मतलब कि शुरू करने वाले हैं, तो शुरू करने वाले पापा जी है। कौन है? पापा जी, मारवाड़ी में क्या बापा जी, ठीक है, बापू। तो आपने याद क्या रखना बापा, मारवाड़ी में कहते हैं बापा, क्या नहीं क्या राजस्थानी में कहते बापा, तो ठीक है बापा। और आगे ध्यान रखना रावल, ठीक है, बापा रावल। अब बापा के जन बप्पा भी कहते हैं, ठीक है, गणपति बप्पा मोरिया बप्पा, तो बप्पा रावल बापा रावल जो भी पूछे ध्यान रख लेना, ठीक है, बापा रावल। वास्तविक संस्थापक पूछेंगे तो क्या याद रखना है? बापा रावल। गुहिल वंश की प्रारंभिक राजधानी क्या थी? प्रारंभिक राजधानी थी नागदा, और बनाई इसी बापा रावल ने नागदा को राजधानी बनाई थी, ठीक है ना। यहाँ पे आसपास शासन इनका रहा, राजधानी बनाई थी। आगे और चीज बताऊंगा। मेवाड़ के शासक जाने जाते थे किस नाम से? तो इन्हें कहा जाता था हिंदुआ सूरज। इन्हें क्या कहा जाता था? हिंदुआ सूरज। भाई राम जी के वंशज मानते थे खुद को, राम जी के पुत्र के वंशज मानते थे, हिंदुआ सूरज के नाम से जाने जाते थे। कुल देवता इनके एकलिंग जी, एकलिंग जी। वैसे मेवाड़ के जो शासक है वो एकलिंग जी ही कहलाते हैं। ये यहाँ के जो शासक हुए, राजा हुए थे ना, उन्होंने इनको शासक का दर्जा दिया कि हमारे जो राजा है, जो शासक है, वो तो एकलिंग जी है और हम इनके क्या है, सामंत है, हम तो इनके दीवान हैं, यानी कि हम तो इनके अनुयायी हैं, हम तो इनके ये कह सकते हो कि पीछे चलने वाले हैं, हमारे जो राजा है वो तो यही है। तो एकलिंग जी इनके क्या कहलाते थे, शासक, और जो राजा थे वो कहलाते थे यहाँ के दीवान। ठीक है, एकलिंग जी थे। कुल देवी इनकी बाण माता, कुल देवी बाण माता चित्तौड़गढ़ के अंदर मुख्य मंदिर है इनका बाण माता का बना हुआ। ये प्रमुख जानकारियां हैं बेसिक, किसी वंश को पढ़ते हैं तो ये जानकारियां पूछी जाती है। जो दृढ़ राखे धर्मती ही राखे किरतार, इनके जो राज चिन्ह है ना उसके ऊपर ये लिखा गया है, जो दृढ़ राखे धर्म, जिसका धर्म दृढ़ है वही जो है शासन करेगा, जो दृढ़ राखे धर्म ही राखे किरतार, ऐसा इनका ये है। देखो यहाँ पे यदि आप अपने इस पे ही देखोगे थंबनेल के ऊपर तो ये इनका राजकीय चिन्ह ले रखा है, हिंदुआ सूरज कहते थे, देखो सूरज का ये है, यहाँ पे एक तरफ राजपूत शासक है, एक तरफ भील शासक है, क्योंकि भीलों का इनको बहुत साथ मिला है और ईडर के भील जो है इनका राजतिलक किया करते थे। तो ये धनुष तीर लिए हुए भील राजा है और यहाँ पे राजपूत शासक दे रखा है और ये मेवाड़ का ये, तो ये इनका क्या कहते हैं अपन, राजकीय चिन्ह है। ठीक, ये बात समझ में आ गई, यहां तक क्लियर हो गया है ना। अब बढ़ते हैं अपन आगे। चलिए फोकस सेट कर देता हूं, रुको मेरे को पता है थोड़ा सा आपके फोकस डिस्टर्ब हुआ है। चलो मैं इसी स्लाइड पे आपको कुछ और चीजें बताता हूं पहले। तो बढ़िया भैया एक बार जुड़ जाओ, गला थोड़ा सा कर लेते हैं तर, उसके बाद में बताता हूं मैं आपको बढ़िया स्टोरी। अब आपको स्टोरी सुननी है, ठीक है। आज की क्लास में लिखना कम है, सुनना ज्यादा है। चलिए मैं बताता हूं आपको। देखो जो जो आपको नाम ध्यान रखना है वो मैं बता देता हूं एक बार। एक तो ध्यान रखना है देवादित्य, ये नहीं पूछे जाते हैं एग्जाम में, ये भी मैं बता दूं, इसलिए इसको नोट्स मेकिंग पैटर्न पे नहीं लेके आया मैं, ये सिर्फ स्टोरी आपको सुननी है, ठीक है। एक ध्यान रखना है देवादित्य, एक ध्यान रखना है सुभागा, ठीक है। इसके बाद में ध्यान रखना है आपको शीलादित्य, ठीक है, और पुष्पावती। इसके बाद में आपको ध्यान रखना है गुहादित्य, कमलावती, ठीक है। इसके बाद में आपको ध्यान रखना है नागादित्य। जो आपको मेन मेन ध्यान रखना है वो ही मैं बता रहा हूं। वैसे तो बीच में और सील वगैरह वो भी हुए, अपराजित वगैरह शासक हुए, लेकिन वो आप लोगों के इतना काम का नहीं है। ये भी पशु परिचर के हिसाब से तो ये भी ज्यादा है, लेकिन एक बार बेसिक आप लोगों के क्लियर हो जाएगा कि गुहिल वंश अस्तित्व में कैसे आया, ठीक है। इस तरीके से ध्यान रखना। अब देखो, अब मेन चीज क्या समझनी है, मैं आपको एक एक चीज बता देता हूं। सबसे पहले ये देवादित्य जो है, ये देवादित्य एक ब्राह्मण था। क्या था? ब्राह्मण देवता थे। देवादित्य नाम का एक ब्राह्मण था, किसी गुर्जर राज्य नाम के उसमें राज्य में रहता था, ठीक है ना। तो वहां पे देवादित्य रहता था। देवादित्य की एक पुत्री थी सुभागा। ये देवादित्य की क्या थी? पुत्री थी। देवादित्य की पुत्री का नाम क्या था? सुभागा। लेकिन सौभाग्य इसके था नहीं, सौभाग्य इसके था नहीं। जिस दिन इसका विवाह था उसी रात ये हो जाती है विधवा, ठीक है। उसी रात सुभागा क्या हो जाती है? विधवा। विधवा हो जाती, दुखी रहती है। लेकिन इसके जो गुरुजी होते हैं वो इसे एक बीज मंत्र देते हैं। इसको किसको? सुभागा को एक बीज मंत्र देते हैं। बीज मंत्र क्या होता है कि इस मंत्र का उच्चारण करने से ये गर्भवती हो सकती है, ठीक है। तो बीज मंत्र देते तो है, लेकिन ये भी कहते हैं कि भाई सही समय पे ही इसका उच्चारण किया जाए, क्योंकि फिर बाद में देखो गर्भवती कोई विधवा है और वो गर्भवती होती है तो दिखती बात है कि लोक लाज में वहां पे फिर लोग जो है कोई बख्शते नहीं है, ठीक है ना। तो बीज मंत्र, ऐसी ही स्टोरी अपने महाभारत के अंदर आप यदि देखोगे, कर्ण, सूर्यपुत्र कर्ण कहते हैं ना, उससे संबंधित यदि आप ध्यान दोगे तो वहां पे भी आपको ऐसी ही स्टोरी नजर आती है। अब देखो सुभागा जो है एक बार भूलवश, ठीक है, भूलवश बीज मंत्र का उच्चारण कर लेती है और इससे ये गर्भवती हो जाती है। अब गर्भवती हो जाती है बीज मंत्र के उच्चारण से और पुत्र की प्राप्ति होती है। जो पुत्र जो होता है उसका नाम शिलादित्य तो बाद में पड़ा है, उसके एक पुत्र की प्राप्ति होती है। यह ध्यान रखना कि एक पुत्र हो जाता है। अब पुत्र जो है वो देखो टाबर है, टाबर रमणे रमणे जावे कटी, थोड़ा बड़ो हो तो खेलने जाता है। अब इसके पिता का कोई अता पता नहीं था, क्योंकि ये तो बीज बीज मंत्र से गर्भवती हुई थी। तो ये बच्चा जब खेलने जाता है तो सभी इसके पिता का नाम पूछकर इसका हंसी मजाक उड़ाते हैं, हंसी उड़ाते हैं। तो बच्चा आकर पूछता है अपनी माँ को कि मेरा बाप कौन है भाई, मेरे पिताजी कौन है बताओ। तो माँ बता नहीं पाती। अब कैसे समझाए बच्चे को कि तू बीज मंत्र से आया है। तब एकदम एक दिन जो है सूर्य भगवान प्रकट होते हैं। सूर्य भगवान प्रकट होकर इस बच्चे को समझाते हैं, बताते हैं कि तेरा जन्म इस इस तरीके से हुआ है, और बताते हैं कि सूर्य भगवान इसको एक शिला देते हैं, ठीक है, एक शिला चट्टान का टुकड़ा होता है, एक शिला देते हैं और बताते हैं कि जब तू बड़ा हो जाएगा या इस शिला से किसी को भी मतलब तू टच करेगा, अड़ाएगा उसके, वो वहीं गिर जाएगा। गिर जाएगा का मतलब है वो वहीं मर जाएगा, ठीक है। और तब से इसका नाम हो गया शिलादित्य। ये यहां से जाते हैं वल्लभी नगर। वल्लभी जाकर वहां के राजा को जो है इस शिला के दम पे ये कर देता है पराजित और खुद बन जाता है वहां का राजा, ठीक है, शिलादित्य। अब शिलादित्य का विवाह होता है, इसकी रा, रानी होती है पुष्पावती। शिलादित्य की रानी कौन होती है? पुष्पावती।
अब यहाँ पे जो है शिलादित्य वल्लभी का राजा होता है। वल्लभी के अंदर जो है विदेशी आक्रांता आके हमला करते हैं और वल्लभी को जीत लेते हैं। शिलादित्य कारणवश, किसी कारणवश मारा जाता है, ठीक है। और पुष्पावती जो है ये इस समय पुष्पावती ये जो है ये गई हुई होती है अपने पीहर, मायके गई हुई होती है। और किस लिए गई होती है? पुत्र रत्न की प्राप्ति के लिए गई होती है, ठीक है, पुत्र रत्न की कामना के लिए गई होती है। मंदिर जाती है अपने पीहर में वहां गई, तो ये बच जाती है पुष्पावती, शिलादित्य मारा जाता है, पुष्पावती बचती है। और पुष्पावती को जब ये पता चलता है, सूचना मिलती है कि भाई शिलादित्य तो नहीं रहे वहां पे, अब युद्ध हो गया और वो तो बचे नहीं, तब ये भी जो है वहां सती होने के प्रयास करती है। लेकिन किसी तरीके से पता चलता है कि ये उस समय क्या होती है, गर्भवती होती है। तब ये वहां पे आ, कुछ दूसरी स्त्रियां जो होती है इसे सती होने से रोक देती है और समझाती है कि भाई सती होना है, आपको अपने प्राण देने हैं, लेकिन आप दूसरे एक और प्राण ले लोगे। तो फिर बाद में जो है ये किसी गुफा में जाकर वास करती है। कहां चली जाती है? किसी गुफा के अंदर, ठीक है। और वहां गुफा के अंदर ही एक पुत्र को जन्म देती है और गुफा के अंदर जन्म होने के कारण उस पुत्र का नाम क्या होता है? गुहादित्य। इसको गुह या गोह के नाम से भी जाना जाता था, उस समय गुह या गोह कह दिया जाता था, ठीक है। अब ये अपने इस पुत्र को, गुह या गोह को, कमलावती नाम की एक ब्राह्मणी को सौंप देती है और खुद हो जाती है सती। क्योंकि देखो प्रण पहले के लोग जो प्रण ले लेते वो ले लेते थे, अपने जैसे थोड़ी आज के जैसे कि प्रण ले लिया कि सर की क्लास में रेगुलर लूंगा, आप तो एक नंबर से लगा के और जब तक बढ़ाएंगे तब तक लूंगा, लेकिन बीच में आड़नो कर दे, हाँ मार ले, ऐसा थोड़ी है। पहला टाइम यूं थोड़ी होता, प्रण ले लिया मतलब ले लिया, सती होने के लिए भी लिया, मरने के लिए भी लिया तो लिया। आपने तो क्लास लेने में जोर पड़ जाए, ठीक है, यूं ही मौत आ जिया क्या इतनी क्लास रेगुलर थोड़ी ले जाए, क्या इतनी कंटिन्यू क्या ले, तो हम कैसे लेते हैं? तो कम से कम प्रण लो तो ढंग से लो, इस तरीके से लो कि हाँ लेना है तो पूरा ही प्रण लेना है, ठीक है ना। तो यहां पे देखो अब आए अपन, यहाँ कमलावती नाम की ब्राह्मणी थी, यही इसे गुह को या गोह को बड़ा करती है, गुहादित्य को बड़ा करती है। और ये गुहादित्य अब साम्राज्य का की स्थापना कैसे करता है, देखो ये जो है यहाँ ईडर के आसपास भील राज्य होता है, ईडर ईडर के आसपास ये रहते हैं, तो भीलों के बच्चों के साथ में ही ये खेलता है और इसके अंदर नेतृत्व क्षमता बहुत अच्छी थी, ये जो है डिसीजन डिसीजन मेकिंग पावर बहुत अच्छी थी इसकी। खेल खेल में जो है नेतृत्व करता था, जब कोई छोटे बच्चों के झगड़े होते तो सुलझाता था, तो बच्चे जो है बच्चों ने खेल खेल में इसे राजा बना दिया, ठीक है। खेल खेल में आप हमारे राजा हो क्या, आप तो बहुत अच्छे निर्णय लेते हो, आपके अंदर तो बहुत अच्छी डिसीजन मेकिंग पावर है, ठीक है, आप हमारे राजा हो। यही बात जो भीलों के वहां राजा थे उनको जाकर बताया तो वो भी खुश हुए और उन्होंने इसे वास्तव में राजा स्वीकार कर लिया। और ये ईडर के ऊंदरी गांव है, वहीं के जो भील है वो राजतिलक कर, किया करते थे यहाँ मेवाड़ के गुहिल वंश का, ये ध्यान रखना। तो इस तरीके से ये वहां पे इनको भीलों का साथ मिला और इन्होंने साम्राज्य की स्थापना की और इन्होंने नए वंश की स्थापना की, जो वंश कहलाया गुहिल वंश। इस तरीके से ये गुहिल वंश अस्तित्व में आया। इसके बाद में और भी राजा हुए, सील, अपराजित वगैरह बहुत हुए, लेकिन आप लोगों को अब ध्यान में रखना है एक और राजा, इनकी आठवीं पीढ़ी में हुआ नागादित्य, ठीक है। इनकी आठवीं पीढ़ी में एक शासक होता है ये नागादित्य, ठीक है, नागादित्य। लेकिन ये इतना कुशल शासक नहीं था, इतना अच्छा शासक नहीं था, तो किसी कारणवश जो है भील ही इसे इसकी हत्या कर देते हैं, ठीक है। अब बाद में नागादित्य का एक पुत्र होता है, वो कहलाता है बापा रावल, ठीक है। तो ये बापा रावल तक की प्रारंभिक शासकों की स्टोरी थी। अब इसमें क्या लिखोगे, पूछा नहीं जाता इनमें से, लिखोगे क्या, सिर्फ समझना है आपको, ठीक है। यदि किसी किताब के अंदर स्टोरी भी आती है तो आज दिन तक कभी सवाल इसमें से पूछा नहीं गया, क्योंकि ये जो है ये स्टोरी है ना इतनी ऑथेंटिक नहीं है, हर जगह अलग अलग मिलती है। ये स्टोरी जो है वो किंवदंतियों पे आधारित है, ठीक है, किंवदंतियों पे आधारित कहानियां हैं, ठीक। अब मैं आज बता रहा हूं आपको ये ये स्टोरी ऐसे हुई, कोई और राइटर या कोई और लेखक या कोई और टीचर अलग तरीके से भी बता सकता है। तो ये किंवदंतियों पे आधारित है, यानी कहीं सुनी। अब कहीं सुनी बातें, किंवदंतियां क्या होती है, कहीं सुनी बातें अपने जो है मतलब अपने आकार और उनमें बदलाव लाती रहती है। कई सुनी बात आज यहां से दस आदमी के बाद में जो बात है थोड़ी सी बदल जाती है, चेंज हो जाती है। मिर्च मसाले लगाने की आदत होती है ना, इस तरीके से चेंज होती जाती है। इसलिए किंवदंतियों पे पूर्णतया विश्वास नहीं किया जा सकता, लेकिन इस तरीके से यह शासन स्थापित हुआ है, ठीक है। अब इसमें स्क्रीनशॉट लेने जैसा कुछ नहीं है, लेना चाहो तो ले लेना भले। अब आते हैं अपन वास्तविक संस्थापक बापा रावल पे। तो भैया मजा आया कि नहीं, पूरी स्टोरी बता दी आपको, ठीक है। अब आते हैं गुहिल वंश का वास्तविक संस्थापक जिसे कहा गया बापा रावल। तो ये किसका पुत्र था, ये नागादित्य का पुत्र था, और कैसे यहां तक अपनी स्टोरी चली वो बता दिया। अब देखो बापा रावल जो है इसका भी लालन पालन एक महिला जिसका नाम भी कमलावती था, ठीक है, उसने किया। अब आप कह दोगे गुरुजी कमलावती ने वहां किया, जरूरी थोड़ी है कि गौरव सिंह एक ही हो, ठीक है। आने वाले 2050, 2070, 2080 में और भी गौरव सिंह होंगे, तो जरूरी थोड़ी है कि सिर्फ मैं ही एक ट्रेडमार्क ठप्पा लेकर बैठा हूं। तो वो कमलावती भी वहां थी तो और भी तो होगी, ऐसा थोड़ी है कि एक ही होगा, है ना। ठीक है, चलिए। तो बापा रावल का लालन पालन और ये किया है। अब बापा रावल जहां पे रहते थे वहां पे बताते हैं कि ब्राह्मण ज्यादा थे और ब्राह्मणों की ये गायें चराया करते थे, ठीक है, गाय चराकर आजीविका चलाते थे। बड़ा डील डोल का और ऐसा व्यक्ति था ये कि जिसको देखकर धूजनी छूटती थी लोगों की।
कैसे ये चीज मैं कैसे कह रहा हूं, पहले बाकी जानकारी बताऊं उससे पहले आप लोगों को ये किंवदंती के आधारित एक बात जो कही जाती है और किताबों में मिलती है, अपने हिंदी ग्रंथ अकादमी की किताब के अंदर हूबहू ये लाइन दे रखी है, तो अपन इसको पढ़े अच्छी तरीके से कि बापा रावल का मतलब शरीर कैसा था, उसका डील डोल कैसा था, ठीक है। डील डोल ऐसा था कि देख के धूजनी छूटती थी लोगों की, ठीक है। अब देखो क्यों, क्योंकि देखो उसके बारे में कहा जाता है कि वो देवी के सामने एक झटके से दो भैंसों की बलि दे देता था, ठीक है, और 35 हाथ की धोती और 16 हाथ का दुपट्टा पहनता था। एक हाथ मान के एक मीटर, 35 हाथ यानी 35 मीटर की धोती। अपन 4 मीटर की धोती पहरा दी है तो 4 बार खुल जा, ठीक है। 4 मीटर की धोती भी अपन पहराई नहीं, एक किलोमीटर कौन चाल सका, 4 बार अपन धोती खुल जा, ठीक। और यहाँ पे ये पहनता था कितने, 35 हाथ की धोती और 16 हाथ का दुपट्टा पहनता था, और उसकी खड़क यानी कि तलवार 32 मन की हुआ करती थी। अपन नहीं उठे एक मन ही, एक मन छोड़ो, अपन नहीं उठे 10 किलो ही नहीं उठे, ठीक है नहीं। देखो, और वे 4 बकरों का भोजन करता था। 4 बकरों का भोजन मतलब 4 बकरों को, मतलब अब यहाँ पे जो है शाकाहारी लोगों को लगे सर बकरों का भोजन, अरे पहले तो आदि मानव हुआ करते थे, जैसे उस समय तो सभी नॉन वेज नॉन वेजिटेरियन ही थे सब, ठीक है। तो इसको उस तरीके से लिंक मत करना। यहाँ पे देखो कि इसकी शक्ति कितनी होगी, 4 बकरों का भोजन करता था और उसकी सेना में बारह लाख बहत्तर हजार सैनिक थे। बारह लाख बहत्तर हजार यानी कि 1 मिलियन से अधिक। भाई 10 लाख पे 1 मिलियन होता है, मतलब 1 मिलियन सब्सक्राइबर का धनी तो बापा रावल उस समय था। और 1 मिलियन के इतने सैनिक और इतने सैनिकों की फैमिली, यानी कि उस समय का तो ये मिलियनियर था, ठीक है ना, यानी कि उस समय का तो ये टॉप मोस्ट था। यदि उस समय सोशल मीडिया चलती तो सबसे ज्यादा फॉलोअर्स बापा रावल के ही होते, ठीक। क्यों बारह लाख बहत्तर हजार तो सैनिक ही थे, इनके परिवार वाले कहाँ गए, टाबर टिंगर लुगाई वगैरह सब भी टाइम चला था, तो सबसे ज्यादा सब्सक्राइबर, सबसे ज्यादा धनी व्यक्ति, <laughs> ठीक है। चलो आगे बात समझ में, ये है किंवदंती, ठीक है, किंवदंती है। अब मेवाड़ के अंदर ऐसे ऐसे शासक अपन पढ़ेंगे, ठीक है, 4.5 फीट के शिवलिंग को बैठे बैठे जो जल चढ़ाते थे। आई बात समझ में, आनंद आने वाला है मेवाड़ पढ़ते समय, बहुत ही यशस्वी राजवंश रहा है ये। बापा रावल के बारे में थोड़ी सी मतलब मैंने आपको यहाँ पे भूमिका बनाई है, क्लास में आपका इंटरेस्ट जगाया है। अब देखो बापा रावल चराता था गाय, ठीक है, गाय चराता था, और ये कहा जाता था कि इनकी देखो एक गाय के ऊपर इनको डाउट था। डाउट क्या था कि वो थोड़ी सी उसके जो है पद चिन्ह सही नहीं थे। कैसे कि भाई सुबह तो दूध देती थी फुल और शाम को दूध देती नहीं थी, भाई ऐसा कैसे? तो ये तो भाई सस्पेंस वाली चीज होगी कि सुबह तो दूध देती है और शाम को देती नहीं, तो दूध गया कहां? तब एक बार जो है बापा रावल उसका पीछा करते हैं, क्या गाय जो है कोई तो गड़बड़ करे, तो वहां पे जाकर देखते हैं वो गाय एक गुफा में जाती है और गुफा में पत्तों के ऊपर सूखे पत्ते पड़े हैं, उसके ऊपर अपने आप ही दूध की धारा बहने लगती है। पूरा ही दूध वहां पे वो देकर और फिर आ जाती है, यानी कि अब उसके पास में दूध की मात्रा बची नहीं। बापा रावल वहां के पत्ते हटाकर देखता है तो नीचे शिवलिंग निकलता है, यानी कि वो अपना जो गाय जो है अपना दूध शिवलिंग को समर्पित कर रही है। जब भी पास में थोड़ी सी नजर जाती है तो एक कोई ऋषि महाराज बैठे हैं, महात्मा जी बैठे हैं, साधु जी बैठे हैं, और साधु जी बैठे हैं और एकदम से वो देखता है, हाथ जोड़े पगे पड़े कि बाबू जी नमस्कार, कि हाँ बेटा ठीक है चलिए। तो फिर बाद में ये स्टोरी पता चल गई और वहीं पे जो है उनको हाथ जोड़ के अपना गुरु बना लेता है। उन गुरु जी का नाम था हारित ऋषि। ठीक है, ये देखो हारित ऋषि, वो तपस्या कर रहे थे, उनका नाम क्या था? हारित ऋषि। सिद्ध योगी पुरुष थे उस समय और वो राष्ट्रसैनी माता के भक्त थे, शिव जी के भक्त थे। अब हारित ऋषि की बाद में ये गाय चराने लगे, बाद में हारित ऋषि की गाय चराने लगे। हारित ऋषि इनकी तपस्या से बहुत प्रसन्न थे और उसके बाद में जो है हारित ऋषि के एक बार स्वर्ग जाने का समय हो गया। अब देखो ऋषि बहुत सिद्ध पुरुष थे तो उनके जो है स्वर्ग के, स्वर्ग से वाहन आया खुद उन्हें लेने, उनके स्वर्ग जाने का समय हो गया। और जब स्वर्ग जा रहे थे, बापा रावल कहीं से आ रहे थे, तब वो जब विमान में चढ़ के जा रहे होते तब बापा रावल आते हैं और उनसे मिलने के लिए बताते कि बापा रावल का शरीर उस समय दस हाथ बढ़ जाता है और वो मिलने का प्रयास करते हैं। और हारित ऋषि चाह रहे थे कि मैं बापा रावल को अमर कर दूं, तो उनके मुंह के अंदर जो पान का पिक होता है हारित ऋषि के, वो उस समय वो बापा रावल के मुंह में मतलब देने का प्रयास करते हैं, लेकिन बापा रावल को उस समय थोड़ी सी घिन आती है कि मैं किसी का मतलब मुंह से पान का पिक कैसे धारण करूं, तो वो थोड़ा सा पीछे हटते हैं और वो पान का पिक गिरता है उनके पैरों पे। जब उनके पैरों पे पिक गिरता है तब हारित ऋषि कहते हैं जाते जाते कि मैं तुझे अमर करना चाहता था पुत्र, लेकिन कोई बात नहीं, ये तेरे पैरों में गिरा है, यानी कि जहां जहां तक तेरे पैर जाएंगे वहां वहां तक तेरा शासन रहेगा, यानी जब तक तू जीवित है और तेरे पैर जहां तक जाएंगे तब तक तेरा शासन रहेगा, वहां वहां शासन रहेगा। और फिर बताते कि राष्ट्र सैनिक माता के आशीर्वाद से ये बहुत अच्छा शासन स्थापित करते हैं। अभी बताया आपको बारह लाख बहत्तर हजार सैनिक थे, ठीक है। इस तरीके से बापा रावल का ही नाम काल भोज या माल भोज के नाम से भी इन्हें जाना जाता था, बापा रावल को ही, ठीक है ना। तो चित्तौड़ के, अपने चित्तौड़ के क्या मेवाड़ के गुहिल वंश के वास्तविक संस्थापक जो कहलाए वो बापा रावल कहलाए हैं, ठीक है। चलिए, शिवी वैद्य ने इसकी तुलना चार्ल्स मार्टल से की है। चार्ल्स मार्टल एक फ्रांसीसी सेनापति था जिसने यूरोप के अंदर सर्वप्रथम इस्लाम यानी कि मुस्लिम सेनाओं को पराजित किया था, ठीक है। तो ये फ्रांसीसी सैनिक था, इससे सीवी वैद्य ने तुलना की है, तो ये ध्यान रखना कि ये सीवी वैद्य। इसके अलावा इन्होंने राजगुरु और चकवे उपाधि भी धारण की, राजगुरु और चकवे, चकवे क्या यानी कि चारों दिशाओं, चक यानी चारों दिशाओं को जीतने वाला, चकवे की उपाधि भी इन्होंने धारण की है। किसने? बापा रावल ने धारण की है। तो यहां से नोट्स मेकिंग पैटर्न पे तो साथियों आप लोगों को यह जानकारी लिखनी है, लेकिन जो मैंने इतना लंबा चौड़ा आप लोगों को भाषण दिया, स्टोरी सुनाई है, वो आपके दिमाग में हमेशा के लिए हो जाएगी फिट। वो अब निकलने वाली नहीं है। ये कैसेट, ये वेब सीरीज जो चली है अपनी, ये वाला एपिसोड ये आप लोगों के बिल्कुल ही फिट हो चुका है। आप लीजिए स्क्रीनशॉट, अपन बढ़ते हैं आगे। बापा रावल से संबंधित और जानकारियां जो फैक्ट के रूप में आपको ध्यान रखनी है वो देखो। ये तो है मेवाड़ का राजकीय चिन्ह, ठीक है। एक तरफ तो क्षत्रिय और एक तरफ भील युवक है, और देखो ये हिंदुआ सूरज कहा जाता था, और ये लिखा हुआ है इनका ध्येय वाक्य, जो दृढ़ राखे धर्मती ही राखे करतार, ठीक। आइए, बापा रावल ने कैलाशपुरी के अंदर, नागदा के यही कैलाशपुरी में एक लिंग जी के मंदिर का निर्माण करवाया। यह पूछा जाने वाला प्रश्न है, ठीक है। बापा ने नागदा को राजधानी बनाया। पहली राजधानी यानी सबसे पहली प्रारंभिक राजधानी इनकी जो थी वो नागदा ही थी। यहाँ पे सास बहू यानी सहस्त्र बाहु मंदिर का निर्माण भी करवाने वाले यही थे, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे यह निर्माण करवाया। सात सौ चौंतीस के आसपास का शासनकाल इनका रहा है, ठीक। मान मौर्य यानी कि ये मौर्य शासक था। ये कौन था? मौर्य शासक। मौर्य शासक मान मौर्य को हराकर चित्तौड़गढ़ दुर्ग को जीतने वाला कौन था? बापा रावल था। और बापा रावल की मृत्यु के बारे में कहा जाता है कि अंतिम समय इन्होंने खुरासान के आसपास गुजारा था और खुरासान में ही इनकी बताते कि मृत्यु हो गई, लेकिन वास्तविक इनकी मृत्यु जो है वो नागदा के अंदर हुई थी। लेकिन पूछते हैं कि इनकी छतरी कहाँ है, तो इनकी छतरी खुरासान के अंदर, ठीक है। तो ये आप लोगों को आज ध्यान रखना है। बढ़िया, आप लोगों के लिए जो जानकारी जो फैक्ट के रूप में चाहिए वो फैक्ट के रूप में दी है, जो स्टोरी के रूप में दी चाहिए वो स्टोरी के रूप में दी है, ठीक है ना। चलिए, तो अब इसी के साथ अपनी ये क्लास जो है शॉर्ट एंड स्वीट कैसी थी वो तो आप बताओगे, बाकी ये पूरी हुई। बाकी अब ये चीज बताने की आवश्यकता नहीं है, जिसको अभ्यास की आवश्यकता है वो ज्वाइन कर चुके होंगे, बाकी कोई नहीं टाइम पास करे तो करने दो, ठीक है। चलिए, और हाँ, दो दिन की मुझे ध्यान है पीडीएफ नहीं मिली थी आपको, तो हो सकता है या तो आप ये आप क्लास देख रहे हो तब तक मिल जाए, या नहीं भी मिली है तो क्लास पूरी होगी तो मतलब आज रात तक आप लोगों को ये पीडीएफ मिल जानी है। अगली क्लास जो है वो सोमवार को आएगी, अगली क्लास आप रे सोमवार ने आई, ठीक है। दोनों भाषा में बता दियो, बी के बाद भी थे अगर पूछो नहीं तो बस ठीक नहीं है, हर चीज मत पूछा करो, थोड़ा सा क्लासों को वीडियो को ध्यान से देखो, यदि आपको लगे उपयोगी नहीं है फिर भी देख लो, कोई ना कोई जानकारी मिलेगी, कोई घाटा तो होने से रहा, ठीक है ना भाई। यूं भी तो टाइम पास करो, रीला देखा यूं, ठीक है, नोरा फतेही को देखते हो, इससे अच्छा तो ये देखो GGD की क्लासें देखो, कुछ ना कुछ सीखोगे, वहां से क्या सीखोगे, वहां से सीखी हुई चीजें काम भी नहीं आएगी। आई बात समझ में, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।